नमस्कार दोस्तो स्वागत है मारे इस सिर्ट चनल दोस्तो आज जो हम बात करने वाले हैं बहुत सुंदर बात करने हैं वीडियो को लाइक चनल को सब्स्राइब जरू की जगा के ऐसे ऐसे जनकारी जो है आप लोग के पास में डेरेट मिलती रहे और आपके घर में खुसिया हमेशा मिलती रहे मातार दूर्गाजी के किरपास है दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं दाद खाज- खुझली बारे में दोस्तो को बहुत सबीर दाद खाज- खुझली जो है वो बार-बार क्यों हो जाती है और इसकी अंत कैसे होगी तो दोस्तों अगर आप लोग को बार करना पड़ेगा कम से कम कांदा कोहड़ा बैगन मचली यह सब चीज जो है और बैगन यह सब चीज जो है ओ ठांडा होता है और इसके कारण दाद खाज खुली हो जाएगी और आपके खुन में अगर इंफेक्शन है तो समझे कि आपकी सरी जो है पूरा खराब हो जाएगी तो यह चार चीज अबर छोड़ देते हैं तो आपकी जिंदगी बहुंच जाएगी अगर खाना है तो मीट खाईए और दूद खाईए लेकिन दही मत खा आते हैं तो आपको आपको क्या करना है आपको अगर दाध खाज खुझली हो गई है तो आपको क्या करना कि एक केजी पपिता खरिट करके लाईएगा और उसको पानी को उसको धीमी आज पे आधा गांटा थोड़ा सा पकाली जिएगा उसमें का और्क जो है निकल जाएगा तो पानी जो है पपिता आप खाये गए आप फैंक दीजिएगा लेकिन उस पानी को एक सीसी में भर करके रख दीजिएगा और उस पानी को आपको जहां जहां दाद है ऐसे लगाना है अगर दो चार दस दिन मानी इतना यानि कि यह किस दिन इसका डोज है लेकिन एक इस दिन के अंदर में छुट जाएगा आपको पहला नमर तो दावा जो है पानी वाला सुबह लगाना है और एक दावा है कि आपको लेना है 100 गराम नारियल का तेल 10-20-50 रुपे में मिल जाएगा या 30 रुपे में 100 गराम और उसमें 10 गोली कपूर ले आना है धेला कपूर जो पुझापाट में लगता है और उसको क्या करना है कि बड़ी कुट देना है और कुटने के बाद में उसमें मिक्स कर देना है तेल में और दो घंटा धूप में रख द और साम के समय में सोने से 2-3 घंटा पहले आपको क्या करना है कि अगर सुबह में पपीता का लगाते हैं तो 12 बजे असनान ध्यान कर लिजिएगा और ए दवाई कभी भी लगाएगा तो असनान करके ही लगाएगा या वैसे भी लगा सकते हैं लेकिन असनान पपीता का लगा जिएगा उसके बार च्ञाटा के बाद आसनान करने के बार ay आपकी आकड़ा वाई तेLab िसको लगा carrot के समय में यह दोनों दवाई लगाएगे लगांगे अब आपको आपको कास खाज खुज ली एक जीमा तुरन्त आपको सरीर से 20 दिन के अंधर मिठ जाएगा Dipay jetzt तो पहालों अपनली तो उसके बाद में खराबोगी, तो दोस्तों, कोई भी बिमारी होती है खान पान के जड़िये तो खान पान आप लोग कंट्रोल करेंगे तो कोई परकार की बिमारी नहीं होगी वैसे ही दाद खाज खुझली अगर सरीर से मिटा देना है हम लोग को भी होती है लेकिन हम लोग कंदा कोहरा बैगन मचली वो जो है वो वाली नहीं है तो दोस्तों माता दुर्गाजी से हर तम हर और रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लोग के घर में खुसियां मिलती रहे और जितनी भी जनकारी है हमारे तरफ से आप लोग को मिलती रहे ठैकी दोस्तों जहां भी रहें वहां बने रहें मस्त रहें और आप लोग क कमीनी में जो है वो माता दुर्गाजी हमेशा ब्रब कर देते रहे थेंकी दोस्तों